Hello good morning students, आज हम लोग पढ़ेंगे power of AM signal. हम लोगों ने लास्ट क्लास में Amplitude modulation signal के बारे में पढ़ा था कि वो कैसे काम करता है, क्या होता है, उसके फार्मूलाज फार्मूलाज के बारे में ये सब पढ़ा था आ, कि कैसे कैसे होता है और ये इसके बारे में साइड बैंड कैसे काम करता है, ये सभी हम लोगों ने इसके फार्मूला सब देखा था, मॉड्यूलेटेड सिग्नल के बारे का भी फार्मूला। ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे power signal, power of A M signal. Power of A M signal होता क्या है? The power in the modulating wave modulated wave is equal to the sum of unmodulated carrier power and two sideband power। मतलब power, total power is equal to होता है carrier power plus total of sideband power. Total of sideband power, sideband power में क्या क्या हुआ, लोअर एल एस बी और प्लस यू एस बी, मतलब लोअर साइड बैंड में अपर साइड बैंड। ठीक है, तो अब लोअर साइड बैंड है, इसका कैरियर पावर का फॉर्मूला देखते हैं। कैरियर पावर का क्या होता है, एम्पलीट्यूड अपॉन एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होगा अपॉन टू are होगा। एम्पलीट्यूड इसका कितना हुआ, ए सी हुआ, ए सी का स्क्वायर अपॉन टू are. हम लोगों ने लास्ट क्लास में देखा था ना ये formula, S A M T is equal to जो S A M T is equal to A C cos two pi F C T plus A C mu upon two cos two pi F C plus F M T plus A C mu upon two cos two pi F C plus F M into T. तो यहाँ इसका एम्पलीट्यूड, ये कैरियर पावर और ये क्या क्या हो गया, साइड बैंड पावर, ये दोनों मिलके साइड बैंड पावर होते हैं, जिसमें ये हो गया अपर साइड बैंड, ये हो गया लोअर साइड बैंड पावर हो गया। ठीक है, लोअर साइड बैंड हो जाता है। तो इसका जो कैरियर पावर का जो होता है मैग्नीट्यूड, उसका अपॉन मतलब मैग्नीट्यूड का स्क्वायर अपॉन टू are, क्या करते हैं, मैग्नीट्यूड का square A C square upon two R हो गया। और लो एल एस बी और यू एस बी, इस दोनों के क्या होते हैं, इस दोनों के एम्पलीट्यूड क्या है, सेम है, A C A C upon two, A C upon two. तो क्या हो गया, ए सी अपॉन टू का whole square upon two R. तो L S B is equal to U S B, तो लोअर साइड बैंड दोनों हो, हो गए हैं और दोनों मिलके हो गए, क्या हो जाएंगे, साइड बैंड हो जाएंगे। तो इस दोनों का क्या हो गया, A C square mu square upon eight R हो गया। ठीक है, और P T is equal to देखिए total power देखिए, total power is the combination of the carrier power plus side band power, side band power. तो कैरियर पावर का क्या हुआ, A C square upon two R, और इसका एल एस बी का फॉर्मूला क्या हो गया, A C square mu square upon eight R. फिर यू एस बी के लिए, यू एस बी ये दोनों इक्वल है तो दोनों का वैल्यू भी इक्वल होगा, यहाँ होगा A C square mu square upon eight R. तो इस दोनों का समेशन देखेंगे तो क्या होगा, A C square upon A C square mu square upon four R, और इसकी वैल्यू यही आ जाएगी A C square upon two R. अगर इस दोनों का क्या करेंगे, कम ऐड करेंगे और इसमें क्या करेंगे, हम लोग ले सकते हैं कंबाइन ले सकते हैं एक A C upon A C square upon two R, इसमें भी है कॉमन, इसमें भी कॉमन, तो इसमें कॉमन ले लिए तो इसका ये आया A one plus one plus क्या आया, म्यू स्क्वायर अपॉन टू।
और इसका क्या होता है, ये टोटल the combination हो गया, क्या हो गया, total power. तो अगर हम ये देखें, ये फॉर्मूला देखें, तो ये फॉर्मूला क्या है हमारा, टोटल मतलब कैरियर पावर का, कैरियर पावर का फॉर्मूला है A C square upon two R. तो कैरियर पावर ये था, कैरियर पावर हम लोगों ने ये देखा ना, इसका फॉर्मूला यही है। तो हम लोगों ने इसकी जगह पुट कर दिया carrier power P C into one plus mu square upon two. तो ये जो है Pt है, ये Pt क्या निकला, total power. Total power is the carrier power after modulation. Modulation जो करते हैं उसके बाद का पावर ये हो गया। पर पीसी क्या है, carrier power before modulation. Modulation से Modulation जो कर रहे हैं उससे उससे पहले का कैरियर पावर आप Pt उसके बाद का है, Modulation करके जो आता है, ठीक है। अगर आप यहाँ देखें तो क्या होगा, Pt is equal to, तो पीसी प्लस पीसी, देखो ये क्योंकि क्या है, अगर इसमें हम लोगों ने हम लोग देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं तो क्या आएगा, यहाँ देख सकते हैं ना, इस इस अगर ब्रैकेट को ओपन किया जाए तो क्या आएगा, P C P C plus P C mu square upon two. तो यहाँ आ गया P C P C mu square upon two. तो ये क्या है हमारा कैरियर पावर, तो कैरियर पावर हो गया। ये क्या है हमारा टोटल, ये क्या है साइड बैंड पावर। तो side band P S B, तो साइड बैंड पावर क्या हो गया, साइड बैंड पावर का क्या लिख सकते हैं, P C mu square upon two. तो ये साइड बैंड पावर किसका आ, किसके किसके कॉम्बिनेशन से बना है, लोअर साइड बैंड और अपर साइड बैंड। तो मतलब दोनों इक्वल हो गया, दोनों इक्वल है। तो अगर इसके अपॉन फोर कर दे, अपॉन टू कर दे तो क्या हो जाएगा, अगर इसको दो बराबर भागों में मतलब अपॉन टू कर दें तो क्या होगा, P C mu square upon four, ठीक है। तो इस पर इसमें म्यू है, इसमें देखिए हम लोग के जो कैरियर पावर है, कैरियर पावर म्यू पर डिपेंडेंट नहीं है, इंडिपेंडेंट है। पर जो साइड बैंड पावर है वो क्या करता है, म्यू पर डिपेंडेंट करता है, म्यू पर डिपेंडेंट है। तो यही हमने लिखा है यहाँ, so the power of carrier is independent of mu, the side band power depends on mu. देखिए साइड बैंड पावर म्यू पर डिपेंड कर रहा है ना, तो म्यू की जैसे जैसे वैल्यू बढ़ाएंगे इसकी साइड बैंड पावर की वैल्यू वैसे वैसे इंक्रीज होगी। As the mu is increase P S B also increases, ठीक है। अगर हम क्या इसमें क्या करते हैं, इसकी वैल्यू क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, जीरो टू वन पर हम लोग लेते लेके जाते हैं म्यू की वैल्यू। अगर for zero mu is equal to zero तो नॉन Modulation. देखिए यहाँ हम लोगों ने देखा ना, अगर देखिए P P mu is equal to zero, यहाँ अगर P mu is equal to zero put कर दिया जाए तो क्या आएगा, पी सी पी सी से पी सी मल्टीप्लाई और म्यू यहाँ जीरो हो गया तो पी सी आ गया, P P C is equal to P C P T, तो हो गया यहाँ पे P C is equal to P T, ठीक है। और अगर mu is equal to case two में अगर देखें, case two is equal to four mu is equal to one, total modulation hundred percent modulation. देखिए हंड्रेड परसेंट Modulation, तो यहाँ अगर हम म्यू की वैल्यू वन कर दें तो क्या आएगा, तो पी टी पी टी आ गया। और यहाँ देखिए यहाँ क्या आ गया, आ गया इस दोनों की वैल्यू अगर यहाँ वन बाई टू आ गया, वन बाई टू तो प्लस पी सी तो कितना आ गया थ्री बाई टू। तो थ्री बाई टू अगर इसको पॉइंट में ले तो one point five eight one point five P C, तो पी सी की वैल्यू कितनी है, Pt की वैल्यू कितनी है, Pt की वैल्यू पीसी से डेढ़ गुना ज़्यादा है, मतलब उससे अगर इसकी मान लीजिए मतलब कितनी हो, हो जाती है, देखिए as you as you as you as mu increases from zero to one A M power is increases by fifty percent, fifty percent इसकी इंक्रीज हो जाती है। मतलब जब हंड्रेड परसेंट अगर पावर दिया जाए तो इसकी पावर क्या होगी, मतलब इसकी मतलब डेढ़ गुना फिफ्टी परसेंट मतलब ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। चलिए इसके नेक्स्ट में जाते हैं, हम लोग देखते हैं क्या होता है। Pt, अगर Pt Pt हम लोगों ने देखा था पीसी, ये Pt is equal to हम लोग लिख सकते हैं, चूंकि Pt is equal to three by two P C, इसलिए P C is equal to two by three Pt. तो यहाँ पीसी की वैल्यू हम निकाल सकते हैं zero point six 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 Pt, और इसको परसेंटेज में अगर निकाला जाए तो क्या आएगा, P C is equal to sixty six point six six percentage of Pt, ठीक है। अगर ठीक इसी तरह अगर Pt क्या होता है, Pt की वैल्यू क्या होती है, P C plus P S B. Pt is the combination of the carrier power plus sideband power. तो कैरियर पावर की वैल्यू क्या हुई, टू बाई थ्री Pt, और साइडबैंड पावर की क्या हो गई, अगर हम साइडबैंड पावर निकालना चाहें और Pt है ही, Pt के टर्म में निकालना चाहें तो देखिए तो P S B is equal to one by three P T, तो मतलब इसका मतलब क्या होगा परसेंटेज के टर्म में thirty three point three three percentage of P T. अगर कंक्लूजन देखा जाए जब mu is equal to zero देख रहे हैं तो पीसी क्या हो रहा है, हंड्रेड परसेंट ऑफ Pt हो रहा है। अब पीएसबी क्या हो रहा है, साइडबैंड पावर क्या हो रहा है, जीरो परसेंट हो जा रहा है ऑफ Pt की, मतलब total power की जीरो परसेंटेज है इसमें। और mu is equal to one देखें तो कैरियर पावर क्या हो रहा है, sixty six percent of P T, और साइडबैंड पावर क्या हो रही है, thirty three percent of P T. तो इसका मतलब जो हो रहा है, हम लोग हमें तो साइडबैंड पावर चाहिए था, पर यहाँ कैरियर पावर मतलब ज़्यादा मिल रहा है, कैरियर पावर में सिक्सटी सिक्स परसेंट मिल रहा है। तो ये क्या, ये इसका एक आ, सबसे बड़ा एक ड्रॉबैक होता है, जो mu equal to one पर जो होता है ये इसकी सबसे बड़ी ड्रॉबैक होती है, ठीक है। इसलिए हम लोग थोड़ा सा इसको आ, मतलब इसलिए यहाँ कह सकते हैं एक ड्रॉबैक है। आ, इसका Modulation efficiency देखें तो Modulation efficiency की जो आ, होती है उसको नीटा से हम लोग ईटा से आ, करते हैं। तो it specify the share of sideband power in total power, मतलब साइड बैंड पावर जो हुआ टोटल टोटल जो साइड बैंड हुआ total power में देखता है। अगर नीटा की ईटा की वैल्यू क्या होगी, जीरो पॉइंट वन होगी तो ten percent of P S B in P T. अगर जीरो पॉइंट थ्री ईटा की वैल्यू हुई तो थर्टी परसेंट पीएसबी हुई इन Pt. तो इसकी इसका फॉर्मूला होता है ईटा की value P C mu square upon two upon P C one plus mu square upon two. तो पी पीएसबी की वैल्यू क्या है, पीएसबी पीएसबी की वैल्यू हमारे पास क्या थी, यहाँ देखिए पीसी पीसी कैंसिल हो जाता है तो म्यू स्क्वायर अपॉन टू हुई ना। यहाँ पीसी पीएसबी की वैल्यू हम लोगों ने पुट कर दिया, पीएसबी की वैल्यू पीसी, और यहाँ Pt की वैल्यू हम लोगों ने Pt की वैल्यू यहाँ पुट कर दिया, तो दोनों का वैल्यू अपना अपना जगह पुट कर दिए। तो यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं ईटा की value mu square upon two plus mu square. अगर अब हम लोग फिर से इसी इसी तरह हम लोग जैसे पिछली बार कंक्लूजन में देखा था देखे थे, तो इस बार भी हम लोग क्या करते हैं, ईटा म्यू की वैल्यू अगर जीरो यहाँ पुट करते हैं तो ईटा की वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। और पी एस बी क्या आएगी, zero percentage of P T. हम लोगों ने देखा था ना पीछे में, यहाँ पर देखा था ना, यहाँ पर जीरो परसेंट। देखिए eta P C is equal to hundred percent P T और P S B zero percent P T. देखिए है P C is equal to hundred percent और P S B is equal to zero percent. अगर इसी तरह जीरो पॉइंट फाइव अगर पुट कर, कर दिया जाए तो ईटा की वैल्यू क्या आएगी, जीरो पॉइंट वन वन आएगी। अगर यहाँ हम लोगों ने देखा ना जीरो पॉइंट वन परसेंट अगर होता है तो ten percent P S B होती है, P S B in P T. तो इस इसलिए पी एस बी की वैल्यू क्या होगी, इलेवन परसेंट होगी, इलेवन हो गई। अब पी सी क्या होगी, eighty nine percent of P T. अगर mu is equal to one यहाँ पुट कर दिया तो क्या आ जाएगा, zero point three three three, मतलब कितना है, तैंतीस percent P T in P S B. और पी टी की क्या हो गई, sixty six point six percent. ये जो होता है ये होता है ये वाला सबसे बड़ा ड्रॉबैक होता है, क्योंकि यहाँ सिक्सटी सिक्स परसेंटेज अकेला सब बहुत ज़्यादा आ जाता है इसका, इसके साथ मतलब पी सी की वैल्यू ये इसके साथ ड्रॉबैक हो ये हो जाता है यहाँ पर एक इसकी वैल्यू। ठीक इसी तरह अगर हम एक एग्जांपल के थ्रू समझें तो पीटी क्या है हमारे पास, पीटी है carrier power, P T is the combination of carrier power plus sideband power. अगर हम पचास वाट का एक बल्ब लें, अगर उसको तीस वाट का में पीसी कैरियर पावर देखें और बीस वाट साइडबैंड पावर, तो उसकी परसेंटेज में देखें तो क्या होगा, तीस तीस वाट का हो रहा है तो क्या होगा, साठ परसेंट होगा, और ये बीस वाट का हो रहा है तो ये चालीस परसेंट होगा। ठीक इसी तरह साठ वाट में देखें बल्ब, टोटल साठ वाट का जो पावर है, total power है, तो क्या आएगा, तो अगर तीस तीस की वैल्यू यहाँ हम लोग सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं, तीस तीस से तीस की तीस तीस वाट में अगर बराबर बराबर डिवाइड कर रहे हैं तो ये क्या आएगा, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का आएगा। अगर current relationship में देखें, current relationship in M A M amplitude modulation, तो एक करंट एम्पलीट्यूड का इसका फॉर्मूला आता है P T is equal to P C into one one plus mu square upon two. अगर पीटी की पावर जो ये पावर है, पावर को हम लोग करंट के मतलब टर्म में लिखते हैं तो क्या आएगा, I T square I T, क्योंकि total power है तो यहाँ I T आ गया, तो I T I T square R, carrier power में क्या आएगा, I C I C square into R, और ये ब्रैकेट में है तो one plus mu square upon two. तो आर से आर कैंसिल आ गया, आर से आर कैंसिल आ गया तो क्या आएगा, R T I T I T square I C square into one plus mu square upon two. अगर यहाँ से स्क्वायर हटाएं तो क्या आएगा, तो I T is equal to I C root under under root one plus mu square upon two. तो ये जो I T है ये क्या है, ए एम ट्रांसमीटर करंट है, और आई सी क्या है, कैरियर करंट है, ठीक है।
यहाँ समझ लिया हम लोगों ने। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग voltage relationship, voltage relationship A M A M. तो ठीक इसी तरह लास्ट जो अभी फॉर्मूला देखा Pt total power का, total power is equal to carrier power into one plus mu square upon two. Mu क्या है, Modulation. तो अगर पावर को क्या करेंगे, पावर के अगर वोल्टेज के टर्म में देखें तो V T square upon R is equal to V C square upon R into one one plus mu square upon two. अगर देखिए कैंसिल कैंसिल हो गया तो V T V T square is equal to V T is equal to V C root under one plus mu square upon two. अगर हम एक क्वेश्चन क्वेश्चन लेके देख एग्जांपल लेके देखते हैं क्या होता है, एक एग्जांपल के uh, ले रहे हैं, देखते हैं question. For an A M signal total sideband power is given by hundred watt with fifty percent modulation with fifty percent modulation find total A M transmitted power. ठीक है, ट्रांसमिटेड पावर तो क्या होगा, P S B is equal to P, यहाँ साइडबैंड पावर कि, कितनी हमारी है, हंड्रेड वाट की है, हंड्रेड वाट हो गया। और जो म्यू है हमारे कितना है, फिफ्टी परसेंट का है, तो फिफ्टी परसेंट हो गया, fifty percent is equal to कितना हो गया, वन बाई टू हो गया, वन पॉइंट टू मतलब zero point five percent zero point five हो गया। तो इस तरह हम कह सकते हैं वन बाई टू लिखें या जीरो पॉइंट फाइव लिखें। तो total power कितना हो गया, total power is equal to P S B is equal to P C mu square upon two. ठीक है, तो P C P P S B की वैल्यू फार्मूला यह आता है, ये होती है। यहाँ क्या कर रहा है, find total A M transmitted power, मतलब total power निकालना है, Pt निकालना, Pt निकालना। तो पीएसबी की हम लोग पहले पीएसबी निकालते हैं। पीएसबी का फॉर्मूला क्या होता है, P C P C into mu square upon two. तो पीसी के फॉर्मूला क्या होता है, P S B P S B into two upon upon mu square. तो P S P S B की वैल्यू कितनी है साइडबैंड पावर की, हंड्रेड हंड्रेड वाट का, हंड्रेड वाट दिया है ना, sideband power is given by the hundred watt, तो हंड्रेड वाट इंटू टू। और म्यू की वैल्यू कितना है, देखिए fifty percent modulation, fifty percent modulation मतलब one by two, one by two लिखा। तो हम लोगों ने पी पी सी यहाँ निकाल लिया, कितना आया, एट हंड्रेड, एट हंड्रेड आया। अब यहाँ से हम लोग टोटल पावर निकाल सकते हैं। total power क्या होता है, total power is equal to carrier power plus sideband power. तो total power क्या है हमारे पास, एट हंड्रेड, एट हंड्रेड और साइडबैंड पावर कितना है, हंड्रेड, तो कितना आया टोटल नाइन हंड्रेड वाट का। ठीक है, ये मेरा निकल गया इसका आंसर। और यही मांग रहा था total power. और इसके बाद हम लोग एक एक, एक और एग्जाम्पल लेके देखते हैं। एक क्या कह रहा है, a carrier a carrier of ten cos two pi into ten to power six t is amplitude modulation by a message signal of four cos Four cos four pi into ten to power three T which fifty percent of modulation antenna resistance is given by five ohm. तो इसमें क्या करना निकालने, find all the parameter of A M, find all the parameter of M, A M का जितना पैरामीटर हम लोग सारा निकालेंगे। और क्या कर रहा है, plot A M spectrum and identify the specified component. तो हम लोग को क्या करना है यहाँ पर, हम लोग ए एम पैरामीटर का जितने भी Modulation Amplitude modulation का जितने भी पैरामीटर हम लोग को वो निकालना। और एक आ, मतलब जो हम लोगों ने स्पेक्ट्रम स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ा था ना, स्पेक्ट्रम में एक ग्राफ होता है, तो वो हम लोगों ने एक फिगर ड्रॉ वहाँ ग्राफ ड्रॉ करेंगे, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं क्या क्या दे, दे रखा है। यहाँ क्या दे रखा है, a carrier of ten cos two pi ten to power six T amplitude. तो कैरियर पावर दे रखा है, तो कैरियर पावर क्या देगा, ten cos two pi ten to power six. तो कैरियर पावर का फॉर्मूला कितना होता है, A C A C two pi F C T, ठीक है। और यह क्या है, modulated signal by the message signal, message signal of four cos four cos four pi into ten to power three T. तो ये क्या दे रखा है, message signal, message signal four cos four pi into ten power three. इसके इसके फॉर्मूला होता है A M cos two pi F M T. जहां अब यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं ए सी निकाल सकते हैं और ए एम निकाल सकते हैं, यहाँ से एफ सी और एफ एम भी निकाल सकते हैं। ए सी की वैल्यू क्या आ गई, तो ए सी की वैल्यू क्या आ गई, टेन आ गई, टेन आ गई। और एफ सी की वैल्यू क्या आ गई, एफ सी की वैल्यू टेन पावर सिक्स आ गई। तो टेन पावर सिक्स क्या होती है, वन मेगा हर्ट्ज होती है। और ए एम की वैल्यू क्या होगी, फोर होगी। एफ एम की वैल्यू क्या होगी, frequency of modulation, frequency of modulated signal कितने होगी, टेन पावर टू इंटू, क्योंकि ये फार्मूला क्या होता है, cos two pi F M T, तो कॉस टू होगा, ये टू एक्स्ट्रा है तो टू कितना हुआ, टू इसके साथ आया, two into ten power three, तो ये टेन पावर थ्री का मतलब क्या होता है, किलो हर्ट्ज, ठीक है। अच्छा, ऑल पैरामीटर का मतलब यहाँ का क्या रहा है, हम लोग क्या क्या निकालेंगे, म्यू निकालेंगे, बैंडविड्थ निकालेंगे, Pt निकालेंगे, पीसी, पीएसबी और ईटा। तो ठीक है, हम लोग को इतनी सारी वैल्यू निकालनी है। हम लोग क्या करते हैं, फॉर सिंगल टोन Modulation क्या होता है, फॉर सिंगल टोन Modulation हम लोगों ने पढ़ा था bandwidth is equal to two F M, two F M. तो टू एफ एम is क्या हो गया, एफ एम की वैल्यू क्या है हमारे पास, एफ एम की वैल्यू टू किलो हर्ट्ज होती है, तो two kilo hertz into two is equal to four kilo hertz. तो ये निकल गया, बैंडविड्थ निकल गया, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं इसके बाद आप म्यू निकाल, म्यू देखते हैं, म्यू कितनी है हमारे पास, which which fifty percent of modulation antenna resistance is given by four ohm, four ohm resistance R दे रखा है, तो mu is equal to fifty percent, fifty percent मतलब one by two is equal to zero point five, ठीक है, zero point five R equal to five ohm. तो पीसी की वैल्यू क्या होती है, पीसी की फॉर्मूला होता है A C square upon two R, A C का फॉर्मूला ये हो गया। तो एसी का वैल्यू, एसी की वैल्यू क्या थी, टेन वोल्ट, तो टेन वोल्ट ये हो गई, टेन वोल्ट सब्स्टिट्यूट कर दिए और यहाँ क्या किए upon two R, two into five, तो इसकी फार्मूला पीसी की वैल्यू निकल गई टेन वाट, टेन वाट आ गया, ठीक है। अब इसके बाद आगे हम लोग क्या करते हैं, P P T की वैल्यू, Pt का फॉर्मूला क्या होता है, P C P C into one plus mu square upon two. तो पीसी की वैल्यू क्या है हमारे पास, जो पीसी की जो वैल्यू है हमारे पास, यहाँ हम लोगों ने देखा है पीसी की वैल्यू क्या निकल गई, टेन वाट। तो टेन वाट यहाँ हम लोग सब्स्टिट्यूट कर दिए। और म्यू की वैल्यू क्या निकली थी, फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट का क्या होया, जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव का स्क्वायर अपॉन टू। तो अगर ये ब्रैकेट को ब्रैकेट के मतलब ये सॉल्व करेंगे इसको तो one point one two five आएगा, टेन इंटू टेन, तो इसका Pt की वैल्यू आ गई eleven point two five two five watt, ठीक है। तो देखिए अब अब क्या निकालना है हमारे पास, क्या क्या निकल गया, म्यू आ गया, बैंडविड्थ आ गया, Pt आ गया, ठीक है, Pt आ गया, पीसी भी आ गया, पीएसबी निकालना, अब ईटा निकालना। तो पीएसबी की Pt is equal to क्या होती है, carrier power plus sideband power. Sideband power is equal to क्या होगी, total power minus carrier power. तो टोटल पावर कितना निकला, इलेवन पॉइंट टू फाइव, और कैरियर पावर कितनी है, टेन। तो अगर इसको सब माइनस कर दें तो माइनस करने के बाद क्या निकलेगा, वन पॉइंट टू फाइव, तो ये भी निकल गया। तो साइड बैंड पावर क्या होती है, साइड बैंड पावर होती है combination of the lower L S B plus U S B, lower side band plus upon lower side band and upper side band. तो क्या हो गए, तो अगर इसके अपॉन टू कर दें तो एल एस बी और यू एस बी की वैल्यू निकल जाएगी, मतलब अपर साइड बैंड और लोअर साइड बैंड की तो कितनी निकल गई, zero point six two five watt की। चलिए ठीक है, अब ईटा की वैल्यू निकालते हैं। ईटा की वैल्यू क्या होती है, P S B side band power upon total power. तो साइड बैंड पावर हमारे पास क्या है, one point two five, one point two five upon eleven point two five, तो ईटा की वैल्यू क्या आएगी, zero point one one is equal to eleven percent, ठीक है, ये आंसर आ गया। अब हम लोगों ने एक लास्ट क्लास एक बार देखा था लास्ट क्लास में, यहाँ एक देखा था प्लॉट प्लॉटिंग किया था हम लोगों ने, ये एक ड्रॉ किया था ना हम लोगों ने, ड्रॉ किया था। कैसे किया था, कैरियर पावर का कैरियर पावर यहाँ डाला, कैरियर पावर का लिख दिया वैल्यू, ये जो होता है इसकी फ्रिक्वेंसी, आ फिर यहाँ क्या किया, इसको सब हम लोगों ने प्लॉटिंग किया था। तो इसी तरह ठीक आप इसका वैल्यू पुट करेंगे। तो वैल्यू पुट करने के लिए हम लोग अब देखते हैं कैसे कैसे करते हैं इसको। तो देखिए हम्म तो ये देखिए इसकी यहाँ पर क्या क्या एफ, अगर यहाँ आपको समझ में नहीं आ रहा हो कैसे कर रहे हैं तो आप लोग लास्ट क्लास का एक बार वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं क्या है, यहाँ एफ सी की वैल्यू आई, तो ये क्या होता है, कैरियर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट होता है, ये दोनों कैरियर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट होते हैं, कैरियर पावर का जो कैरियर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट है, तो हाँ, तो एफ सी और माइनस एफ सी और एफ सी होती है। पर इसकी जो जो ये हो गया, ये अपर साइड बैंड, इसकी वैल्यू होती है F C plus F C plus F M हो गई, और ये जो हो गए लोअर साइड बैंड का F C minus F M, और ये क्या है माइनस एफ सी, तो माइनस एफ सी का upper side lower side band क्या हुआ, lower side band minus F C plus F M, और ये क्या हो गया minus F C plus F M. यहाँ से हम सारे वैल्यू को निकालेंगे, F C minus F M का one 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 zero one zero zero two, और एफ सी की वैल्यू क्या है वन थाउजेंड की किलो हो गई। और इसी तरह F C minus F M की नाइन नाइन एट हो गई, और minus F C F M की निकालें तो नाइन नाइन एट हो गई, माइनस एफ सी हो गई, माइनस थाउजेंड हो गई, और माइनस एफ एम हो गई, minus F F F C minus minus F C plus F M हो गई one thousand minus one thousand two हो गई। और हम लोगों ने कैरियर पावर की फ्रीक्वेंसी की क्या हो, आ, इसका जो होता है इसका वैल्यू क्या होता है, ए सी अपॉन टू होता है। तो क्या हुआ, ए सी की ए सी अपॉन टू कितना हमारा हमारा हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, क्योंकि ए सी हमारा क्या था, टेन था, टेन था तो ten upon two is equal to five. और ये क्या कितनी होती है, देखिए अपर साइड में ये अपर साइड हो गया एंड। चलिए और ये देखते हैं ये क्या होता है, ये होता है ए सी अपॉन फोर होता है। तो अगर इसको हम फोर करें, इसको अपॉन फोर करेंगे तो वन पॉइंट टू फाइव आएगा, ठीक है। चलिए ये हो गया सॉल्व हम कोई प्रॉब्लम। अब हम लोग चलिए इसको देखते हैं आप इसके में क्या होगा। एक हम लोग क्या निकालते हैं, मैक्सिमम मिनिमम का वैल्यू निकालते हैं बस। मैक्सिमम मिनिमम क्या है ये देखिए, कैरियर ये क्या है, ये सिग्नल है, ये मॉड्यूलेटेड सिग्नल है। ये Modulation सिग्नल इसकी क्या होगी, जो एम्पलीट्यूड होगी ये A M A M A max हो गई, इसकी क्या होगी ए मिनिमम हो गई, ठीक है। ये कैरियर पावर हो गई, ये जो कैरियर पावर हो, हो गई तो जो मॉडुलेट मॉड्यूलेटेड वेव आएगा तो वो क्या करेगा, इसी के इसी के मतलब मतलब ये जैसे जैसे मूव कर रहा है, जैसे जैसे मूव करेगा वैसे वैसे आएगा। तो ये हो गई एम्पलीट्यूड मैक्सिमम, ये हो गई जो ये हो गई मिनिमम। तो ये देखिए यहाँ ये क्या हो गई, मिनिमम हो जाएगी, ठीक है। तो इसी तरह हम लोग का एक फॉर्मूला आता है A M is equal to, जो ए एम आएगा ए सी ए मैक्सिमम, मतलब A maximum amplitude maximum minus amplitude minimum upon two, और ए सी का वैल्यू आता है formula A maximum minus A M. तो ए एम की वैल्यू क्या आ गई, A maximum A minimum upon two. तो ये निकल गए A A C is equal to, इसको जब वैल्यू को निकालेंगे तो निकलेगा A M A max plus A M minimum upon two. यहाँ से जो म्यू की वैल्यू निकलेगी, म्यू की वैल्यू आती है, म्यू का फॉर्मूला आता है A M upon A C. तो म्यू की वैल्यू अगर ये जब आ, जब इसको सब्स्टिट्यूट करेंगे तो इसकी आएगी म्यू की वैल्यू, जो वैल्यू आएगी A maximum minus A minimum upon A maximum upon A plus A minimum. तो ये जो इक्वेशन है ये एक स्टैंडर्ड मेथड है of evaluating of modulation index. Mu तो मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स ही है ना, मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स है जो कि when calculating wave form, ठीक है। जब हम लोग कैलकुलेट करते हैं Modulation इंडेक्स तो ये एक स्टैंडर्ड इक्वेशन है, स्टैंडर्ड निकालते हैं। तो एक एक लास्ट क्वेश्चन एक देख लेते हैं। तो एक लास्ट क्वेश्चन है इसमें ये क्या कह रहा है, the peak voltage of A M signal varies two volt to ten volt, find mu, find mu P T.
Find mu, P T and eta, ठीक है, where R is equal to one ohm, one ohm given. तो ए मैक्सिमम की वैल्यू कितनी है, ए मैक्सिमम की वैल्यू कितनी है, देखिए यहाँ दे रखा है ना, two volt to ten volt, ten volt maximum हो गया। मिनिमम की वैल्यू कितनी की टू वोल्ट, तो म्यू की वैल्यू कितनी आ गई, max A maximum minus A minimum upon A maximum plus A minimum, तो क्या आ गई, इसको निकालेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स आ गई। तो ये क्या आ गई, ईटा की वैल्यू, म्यू की वैल्यू। और ये क्या है, एक स्टैंडर्ड मेथड है, ठीक है। अब हम लोग को क्या निकालेंगे, total power. देखिए total power, देखिए यहाँ से ए सी का, ए सी is equal to क्या होता है, ए मैक्सिमम प्लस मिनिमम, तो ये ए सी की वैल्यू निकल गई यहाँ से सब्स्टिट्यूट करने के बाद। ठीक इसी तरह अगर ए सी पी सी की वैल्यू निकालें कैरी पावर की, तो ए सी अपॉन टू are होता है, तो ए सी ए सी निकल चुका है सिक्स, तो सिक्स सिक्स का square upon two R, R क्या है हमारा, रेजिस्टेंस कितना ही है हमारे पास वन है, तो रेजिस्टेंस वन है, सिक्स सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स अपॉन two, तो एटीन वाट हो गए। और total power क्या हो गया, total power is equal to P C P C into one plus mu square upon two हो गए। तो इसकी जो वैल्यू निकालें total power क्या है, twenty one point nine two हो गई, तो twenty one point nine two approx होगी ट्वेंटी टू वाट के हो गए। और ईटा की वैल्यू क्या होती है, ये mu square upon two plus eta square, तो म्यू स्क्वायर, तो ये निकल के आ जाएगा zero point one seven eight, मतलब zero point one seven eight को लिख सकते हैं zero point one eight one eight approx eighteen percent हो गई, ठीक है। इस तरह हम लोग आ, इसकी जो मैसेज इसका जो निकालेंगे पावर निकालेंगे और इसकी हम लोग निकाल सकते हैं ये, इस तरह हम लोग क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। हम लोग यहाँ पर इसको इस क्लास को एंड करते हैं, देख चलते हैं, आ, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Okay bye.